यार अब तो ऐसा लग रहा है जैसे shaktiman के फैंस अपनी बाकी लाइफ बस फिल्म आने वाली है या फिल्म cancel हो गई की न्यूज सुनते सुनते ही निकल जाएगी। अब देखो ना, अनाउंसमेंट वाले वीडियो के बाद जब बजट वाली न्यूज आई थी कि shaktiman की फिल्म लगभग 200 से 300 करोड़ में बनेगी, तो बहुत से लोग ये सोचकर खुश हो गए थे कि भाई इतने में तो shaktiman की एक सॉलिड फिल्म बन जाएगी, जिसके बाद हम हॉलीवुड को उनकी औकात दिखा देंगे। फिर इसके बाद shaktiman के रोल के लिए रणवीर सिंह को कास्ट करने की खबर सामने आते ही कुछ फैंस का मूड ऑफ हो गया और वो बोलने लगे,
यही तो कयामत है।
खैर इस न्यूज के बाद भी लोगों का यह था कि कोई भी shaktiman बने पर पहले बने तो सही। पर अब पॉजिटिव न्यूज के साथ साथ नेगेटिव न्यूज भी सामने आने लग गई है और इस प्रोजेक्ट की पहली नेगेटिव न्यूज ये है कि shaktiman के इस प्रोजेक्ट को होल्ड पर डाल दिया गया है, क्योंकि इसमें लगने वाले वीएफएक्स और दूसरे टेक्निकल सपोर्ट के कारण इसका टोटल बजट अब 300 करोड़ से बढ़कर 500 करोड़ के ऊपर जा चुका है। और करंट मार्केट को स्टडी करने के बाद ये डिसाइड किया गया है कि फिलहाल इस प्रोजेक्ट को टेम्पररी ऑन होल्ड में रखा जा रहा है। हालांकि इस न्यूज का कोई माई बाप नहीं था, इसलिए बहुत ही जल्दी इसको फेक प्रूफ कर दिया गया और ये बता दिया गया कि भाई shaktiman की फिल्म अभी ऑन होल्ड नहीं है बल्कि इसका काम चालू है। वैसे न्यूज फेक हो या फिर सही, लोगों ने तो अपनी उम्मीद वैसे पहले से ही साइड में रख दी है, जब आएगा तब देखा जाएगा। पर इन सब के बीच एक सीरियस क्वेश्चन तो यही है कि क्या इंडिया वाकई में सुपर हीरो फिल्म के लिए सही मार्केट नहीं है, क्योंकि हमने इससे पहले भी Rakshak, Phantom, Mister India, Immortal Ashwatthama और कैप्टन व्योम की खबर सुनी थी, जिसे पहले तो ये कहा गया था कि ये फिल्म बनेगी या बन रही है, पर बाद में इसे धीरे से cancel कर दिया गया। अब वैसे ही कुछ माहौल shaktiman के लिए भी दिखता नजर आ रहा है। अब तक तो पॉजिटिव न्यूज आ रहे थे, पर अब धीरे धीरे नेगेटिव न्यूज भी सामने आने लग गई है। फिलहाल भले ही ये न्यूज फेक निकली, बट अब तक का एक्सपीरियंस तो यही कहता है कि ऐसे फेक न्यूज बाद में सच में बदल जाते हैं। वैसे अब बहुत से लोगों को ये लग रहा होगा कि ये फिल्म मेकर फालतू में डरते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला, ये बस बेवजह बहाने बनाते रहते हैं। सो फैंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ऐसा बोलना सही है, नो डाउट, पर फैक्ट तो ये भी है कि इंडिया में अभी तक सुपर हीरो फिल्म के आंकड़े फिल्म मेकर्स को डराते ही आए हैं। अगर क्रिश को हटा दिया जाए तो एक्चुअली में कोई सा भी सुपर हीरो फिल्म इंडिया में ऐसा प्रॉफिट कमाकर नहीं दिया है जिससे और भी फिल्म मेकर्स इस ओर आकर्षित हों। जैसे अगर रिसेंटली ब्रह्मास्त्र की बात करें तो उसने लगभग 400 करोड़ का कलेक्शन किया, मगर इसका बजट भी कुछ कुछ इतना ही था। भावेश जोशी लगभग 25 करोड़ में बना, पर वो भी मुश्किल से 5 करोड़ ही कमा पाई। मिन्नल मुरली ने हाइप जरूर क्रिएट किया, लोगों को पसंद भी आई और 20 करोड़ की बजट वाली मूवी के लिए इन्हें 500 करोड़ मिल भी गए। मगर सिंस ये डायरेक्ट ओटीटी वाली मूवी थी तो इससे ये प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता कि थिएटर में ये हिट होती या डिजास्टर, क्योंकि ओटीटी में तो पांच से दस करोड़ वाली फिल्म या web series भी अच्छा खासा कमा लेती है। बट रिसेंट अगर हनुमान फिल्म की बात करें तो यस, ये फिल्म काफी अच्छा कलेक्शन कर रही है। फर्स्ट डे भले ही ये मात्र आठ करोड़ ही कलेक्ट कर पाई थी, मगर सैटरडे को बारह करोड़ और संडे को ये सोलह करोड़ के साथ साथ अब ये फिल्म हंड्रेड करोड़ के क्लब में भी शामिल हो चुकी है। पर यहाँ we all know कि इस फिल्म के लिए सुपर हीरो वर्ल्ड से कहीं ज्यादा हनुमान जी का नाम काम आया, क्योंकि साउथ से तो हीरो जैसी और भी बहुत सी सुपर हीरो फिल्म आ चुकी है जो बस साउथ तक ही सीमित थी और वहां भी वो उतना नहीं कमा पाई। अब बहुत से लोग यहाँ ये बोल सकते हैं कि जैसे हनुमान मूवी में हनुमान जी का नाम काम किया, वैसे ही shaktiman की फिल्म में shaktiman का नाम काम करेगा, जो कि काफी हद तक सही भी है। shaktiman की फैन फॉलोइंग कम तो बिल्कुल भी नहीं है, पर यहाँ सोनी केवल ये नहीं देख रहा है कि shaktiman के पुराने फैंस कितने हैं, बल्कि वो नए ऑडियंस को भी टारगेट कर रहा है। और यहाँ बात एक फिल्म की नहीं बल्कि तीन तीन फिल्म की है। सो जस्ट इमेजिन कि अगर shaktiman की पहली फिल्म किसी वजह से फ्लॉप हो गई तो बाकी दोनों फिल्म उनके लिए कितना भारी पड़ेगा। और शायद यही वजह है कि स्टोरी से लेकर कास्टिंग तक सब में काफी सोच समझकर काम किया जा रहा है। इसके लिए हर वो एंगल को कंसीडर किया जा रहा है जो इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर बनाए। तो इस हिसाब से आप सोच सकते हैं कि तीन तीन फिल्मों के लिए इतना प्लान करना कितना टाइम टेकिंग होगा। पर कभी-कभी किसी प्रोजेक्ट में जरूरत से ज्यादा प्लान करना हानिकारक हो जाता है, क्योंकि इससे फैंस तो अपनी आस छोड़ते ही हैं, साथ में मेकर्स का खुद भी इंटरेस्ट लूज होने लगता है और कभी-कभी खुद की चीजें भी बेकार लगने लगती है। और ऐसे ही बहुत से किस्से हमने सुने हैं, उसमें से डीसी की बैटगर्ल इसका सबसे बेस्ट और लेटेस्ट एग्जाम्पल है, जो पूरा बन जाने के बाद भी केवल इसलिए cancel ho gaya क्योंकि इसके डायरेक्टर और दूसरे मेकर्स इस फिल्म से बिल्कुल भी सेटिस्फाइड नहीं हो रहे थे।
थोड़ी सी भी शर्म नहीं आई के तुझे?
खैर ये तो पसंद नापसंद और इंटरेस्ट की बात है, पर ऐसे मामले में बजट भी उतना ही बढ़ता चला जाता है, इसलिए डिले होते रहना किसी भी प्रोजेक्ट के लिए एक अच्छा साइन तो बिल्कुल भी नहीं है। Now let's hope कि पिछले दो साल की तरह ये साल भी बिना किसी ऑफिशियल अपडेट के ना निकल जाए। फिलहाल तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, आपका इस पे क्या कहना है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and take care.